नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी सीजीएल परीक्षा रद्द को लेकर अभ्यर्थी पहुँचे जेएसएससी कार्यालय, भारी संख्या में पुलिस तैनात। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली गई सीजीएल की परीक्षा का मामला लगातार बढ़ता ही जा रहा है। एक बार फिर पेपर लीक होने का आरोप लगा अभ्यर्थी छात्र संघ के तत्वाधान में सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी चयन आयोग के नामकुम कार्यालय पहुँचे एवं विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। अभ्यर्थी सीजीएल की परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदर्शन को देखते हुए जिला प्रशासन भी पूरी तरह से तैयार है। प्रशासन के द्वारा चयन आयोग कार्यालय के मुख्य गेट पर दो लेयर बैरिकेडिंग की गई है। स्थानीय पुलिस के अलावा काफी संख्या में जिला बल के जवान भी तैनात हैं। बता दें, कार्यालय के आसपास के मुख्य सड़कों पर भी बैरिकेडिंग की गई है। मौके पर वज्र वाहन एवं पानी के बौछार के लिए दमकल की टीम भी मुस्तैद है। प्रदर्शन कर रहे छात्रों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। धीरे धीरे विभिन्न राज्यों के अभ्यर्थी भी पहुँच रहे हैं। बता दें, जेएसएससी सीजीएल परीक्षा को रद्द कराने के लिए हजारीबाग से सैकड़ों की संख्या में छात्र कोकर चौक होते हुए नामकुम गए हैं। इस दौरान सीजीएल परीक्षा की तैयारी कराने वाले मशहूर टीचर रोहत कुमार के बीच बातचीत हुई है। इस दौरान उन्होंने बताया है कि इस परीक्षा में धांधली हुई है और हम सरकार से मांग करते हैं कि परीक्षा को रद्द किया जाए। राज्य के युवा सड़कों पर आंदोलन कर रहे बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने दुमका में आयोजित परिवर्तन सभा में कहा है कि चुनाव बहुत करीब है। Jharkhand की Hemant Soren सरकार हर दिन नई नई घोषणाएँ कर रही है, लेकिन पिछले पाँच वर्षों में उन्होंने क्या किया यह सबको पता है। राज्य की जेएमएम कांग्रेस गठबंधन सरकार पिछले पाँच वर्षों में सिर्फ कमाई और जनता को लूटने में लगी है। अब राज्य सरकार योजनाओं की सौगात दे रही है। जो जमीन उन्होंने लूटी थी उसी का पैसा बांटा जा रहा है। Hemant Soren आज हर जगह घूम रहे हैं। अखबारों में उनकी तस्वीर छप रही है और टेलीविजन पर वे नजर आ रहे हैं। आगामी चुनाव के बदलाव पर उन्होंने कहा है कि बस एक दो महीने में चुनाव हो जाएगा। चुनाव नजदीक है, इसलिए Hemant Soren की सरकार जनता को लुभाने की कोशिश कर रही है। परीक्षाओं में हो रही गड़बड़ियों पर कहा है कि पेपर लीक करवाया गया। आज राज्य के युवा सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन इस सरकार को उनकी कोई चिंता नहीं है। हेमंत सरकार ने मेरे खिलाफ छह छह थाने में केस दर्ज करवा दिए हैं। Jharkhand के नौजवानों के भविष्य के लिए अगर जेल भी जाना पड़ा तो जाएँगे। यह यात्रा तब तक चलती रहेगी जब तक परिवर्तन नहीं हो जाता। कांग्रेस ने 60 साल तक देश का शासन किया, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। उनके शासन में गांवों तक सड़क और बिजली तक नहीं पहुंच पाई। उन्होंने जनता से अपील की है कि आने वाले चुनाव में भाजपा को अपना समर्थन दे।
Jharkhand में bijli bill maf. Jharkhand सरकार ने पूरे राज्य के सभी गरीब बिजली उपभोक्ताओं का बिजली बिल माफ कर दी है। इसके तहत गढ़वा के लगभग दो लाख उपभोक्ताओं का करीब नब्बे पॉइंट पाँच करोड़ रुपए का बिजली बिल माफ कर दिया गया है। अब गरीब उपभोक्ताओं को बिजली का बकाया बिल एक रुपये भी नहीं भरना पड़ेगा। उपभोक्ताओं ने सरकार के इस फैसले से काफ़ी राहत भरी सांस ली है। जानकारी देते हुए पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने बताया है कि Jharkhand के संवेदनशील हेमंत सरकार ने गढ़वा सहित Jharkhand के लाखों गरीब उपभोक्ताओं का बिजली बिल माफ कर दिया है। उन्होंने बताया है कि सिर्फ गढ़वा जिले में एक लाख बयासी हज़ार नौ सौ उनतीस उपभोक्ताओं की नब्बे करोड़ उनचालीस लाख छियासी हज़ार रुपये बिजली बिल माफ की गई है। ठाकुर ने कहा है कि इसके तहत गढ़वा वन डिवीजन में कुल एक लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ सोलह उपभोक्ताओं का पैंसठ करोड़ अठहत्तर लाख अस्सी रुपये तथा गढ़वा टू डिवीजन में चौवन हज़ार चार सौ तेरह उपभोक्ताओं का बिल माफ किया गया है। Jharkhand में खोले जाएंगे श्रम आवासीय और मॉडल स्कूल। Jharkhand विधानसभा चुनाव से पहले cm Hemant Soren ने धनबाद में बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि पूरे राज्य में श्रम आवासीय विद्यालय खोले जाएंगे, जहां श्रमिकों के बच्चों को मुफ्त में शिक्षा दी जाएगी। पाँच हजार मॉडल स्कूल खोले जाएंगे ताकि राज्य के बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन भी मिल सके। बता दें, बलियापुर में आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने एक घोषणाएं की है। इस दौरान धनबाद वासियों को विकास योजनाओं की सौगात दी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि विधानसभा चुनाव में वोट के लिए व्यापारियों का हेलीकॉप्टर पूरे राज्य में घूमने लगा है। चुनाव में याद रखिएगा, Jharkhand में श्रम आवासीय विद्यालय खोला जाएगा। श्रम विभाग द्वारा इसका संचालन भी किया जाएगा। राज्यपाल ने ग्यारह हजार आंगनवाड़ी केंद्रों का किया उद्घाटन। राष्ट्रीय पोषण माह 2024 का सोमवार को समापन हो गया है। रांची के शौर्य सभागार में समापन समारोह का आयोजन किया गया था। मुख्य अतिथि Jharkhand के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने कहा है कि राष्ट्रीय पोषण माह का उद्देश्य केवल जागरूकता बढ़ाना तक सीमित नहीं है, इसे एक जन आंदोलन का रूप देना है। कुपोषण के खिलाफ इस सामूहिक प्रयास से यह सुनिश्चित हो कि हर व्यक्ति, विशेषकर महिलाएं और बच्चे सही पोषण प्राप्त करें ताकि एक सशक्त और स्वस्थ राष्ट्र का निर्माण हो सके। हर नागरिक इस अभियान का हिस्सा बने ताकि देश को कुपोषण से मुक्त किया जा सके। उन्होंने कहा है कि इस कार्यक्रम में आंगनवाड़ी कर्मियों की अहम भूमिका है। देश के 20 राज्यों में ग्यारह हजार से अधिक सक्षम आंगनवाड़ी केंद्रों का वर्चुअल उद्घाटन किया गया। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने कहा है कि पोषण माह के दौरान एक पेड़ मां के नाम से कुल छियासी लाख पौधे लगाए गए। मोहन यादव ने Hemant Soren की जमानत पर कहा, घोटाला करेंगे तो जेल जाना होगा न। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने Jharkhand के दुमका में आयोजित एक जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान मोहन यादव ने झामुमो कांग्रेस और हेमंत सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा है कि बाबा बैद्यनाथ धाम में मैंने अपने राज्य के लोगों, महिलाओं, किसानों और आम लोगों की बेहतरी के लिए कामना की है। इसके साथ ही हेमंत सरकार बदलने का भी आशीर्वाद मांगा।
आम लोगों से संकल्प लेने की अपील करते हुए कहा है कि जब तक चुनाव नहीं हो जाता है तब तक संकल्प ले कि किसी भी हालात में इस सरकार को बदलना है। कांग्रेस व झामुमो पर हमला करते हुए उन्होंने कहा है कि हेमंत के चट्टे बट्टे इस राज्य को लूटने में लगे हैं। जमानत पर छूटने के बाद भी जनता से किस मुंह से वोट मांग रहे। इस सरकार ने एक हजार का मनरेगा घोटाला, तीन सौ करोड़ का जमीन और एक हजार करोड़ का खनिज घोटाला किया है। यह बात सीबीआई और ईडी की जांच में सामने आई है। लातेहार के तिरानवे हजार उपभोक्ताओं का बिजली बिल माफ। लातेहार जिला मुख्यालय स्थित विद्युत स्टेशन में सोमवार को बिजली विभाग द्वारा मुख्यमंत्री ऊर्जा खुशहाली योजना के तहत बिजली बिल माफी प्रमाण पत्र का वितरण शिविर कर आयोजन किया गया। मौके पर अतिथि शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम ने कहा है कि Jharkhand सरकार सभी वर्गों के लिए काम कर रही है। Hemant Soren सरकार ने राज्य की जनता को ध्यान में रखते हुए कई कल्याणकारी योजनाएं शुरू की। 200 यूनिट से कम बिजली बिल आने पर बिजली बिल माफ योजना शुरू की गई है। इसके तहत जिले में तिरानवे हज़ार आठ सौ उनचालीस उपभोक्ताओं का बिजली बिल माफ किया गया। इसके एवज में राज्य सरकार ने तिहत्तर करोड़ छत्तीस लाख तिहत्तर हज़ार तैंतालीस रुपये बिजली विभाग को दिया है। जितने उपभोक्ताओं का बिजली बिल माफ हुआ है सभी को प्रमाण पत्र मिलेगा ताकि बिजली बिल आने पर आप उसे विभाग को दिखा सके कि राज्य सरकार ने आपका बिजली बिल माफ किया है। सरना धर्म महासम्मेलन चौदह व पंद्रह नवंबर को लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगढ़ में चौदह व पंद्रह नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सरना धर्म महासम्मेलन का आयोजन होगा। इस महासम्मेलन में भारत के विभिन्न राज्य के संताल आदिवासियों का महाजुटान होगा। इसमें विदेशों से भी लोग आते हैं। आयोजन समिति ने ललपनिया लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगढ़ स्थित मेडिटेशन हॉल में अंतर्राष्ट्रीय सरना धर्म महासम्मेलन पर चर्चा व सफल बनाने के लिए दो अक्टूबर समाज के बुद्धिजीवी, शिक्षाविद व कल्याणकारी समिति की एक बैठक बुलाई है। यह जानकारी लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगढ़ समिति के सचिव लोबिन मुर्मू ने दी है। उन्होंने बताया कि इस बैठक में सभी धर्म प्रांत के स्वशासन व्यवस्था के प्रमुख परगना बाबा, पारानिक बाबा, गोड़ेत बाबा, मांझी बाबा समेत अन्य को बुलाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय सरना धर्म महासम्मेलन की तैयारी बैठक में पूर्वी सिंहभूम के जमशेदपुर, राजनगर, सरायकेला, चांडिल, पटमदा, पोटका समेत अन्य जगहों से स्वशासन व्यवस्था के प्रमुख शामिल होंगे। पीएम मोदी कल तिरासी हजार तीन सौ करोड़ की देंगे सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गांधी जयंती पर Jharkhand के हजारीबाग आ रहे हैं। वे दोपहर करीब दो बजे तिरासी हजार तीन सौ करोड़ रुपए से अधिक की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन करेंगे। मटवारी गांधी मैदान में बीजेपी की परिवर्तन सभा में वे सौगातों की बारिश करेंगे। बता दें, धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान का शुभारंभ के साथ साथ एकलव्य स्कूल का उद्घाटन और शिलान्यास भी करेंगे। सुरक्षा को लेकर रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के आसपास के इलाके को नो ड्रोन जोन घोषित किया गया है।
Jharkhand में छह आईएएस अधिकारियों का ट्रांसफर। Jharkhand की हेमंत सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले बड़ा प्रशासनिक फेरबदल किया है। हेमंत सरकार ने सोमवार को आधा दर्जन वरिष्ठ अधिकारियों का तबादला कर दिया है। हेमंत सरकार ने मंजूनाथ भजंत्री सहित प्रदेश के आधा दर्जन आईएएस अधिकारियों का तबादला किया है। विभाग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। इस प्रशासनिक फेरबदल में सबसे बड़ा नाम Jharkhand राज्य आजीविका संवर्धन सोसाइटी के मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी मंजूनाथ भजंत्री का है। बता दें, मंजूनाथ भजंत्री रांची उपायुक्त और पवन कुमार आयुक्त उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, रंजीत कुमार लाल को प्रबंध निदेशक Jharkhand ऊर्जा उत्पाद निगम लिमिटेड, वहीं शशि प्रकाश सिंह को उपायुक्त जामताड़ा, उत्कर्ष गुप्ता को उपायुक्त लातेहार और मनीष कुमार को उपायुक्त पाकुड़ दिया गया है। Jharkhand विधानसभा चुनाव पर मंडरा रहा नक्सलियों का खतरा। Jharkhand में विधानसभा चुनाव के दौरान अति नक्सल प्रभावित इलाकों में शाम पाँच बजे की बजाय चार बजे तक ही मतदान हो सकते हैं। सुरक्षा की दृष्टि से इस दिशा में पुलिस मुख्यालय ने तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए आईजी अभियान सह स्टेट पुलिस नोडल पदाधिकारी एवी होमकर ने रांची, जमशेदपुर और धनबाद जिले के एसएसपी के अलावा सभी जिलों के एसपी को पत्र लिखा है। उन्हें इस संबंध में पुलिस मुख्यालय को रिपोर्ट भेजने के लिए कहा गया है। इस मामले में संबंधित पुलिस अधिकारियों से कहा गया है कि वह अपने अपने जिले के डीसी से समन्वय बनाकर अति नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में स्थित मतदान केंद्रों के बारे में सूची बनवाइए। इसके अलावा वैसे मतदान केंद्र की भी सूची तैयार करेंगे जहां किसी अन्य कारण से पाँच बजे के स्थान पर शाम के चार बजे तक मतदान कराना उचित प्रतीत होता है। रांची में माहौल बिगाड़ने का प्रयास, प्रतिबंधित मांस से बवाल। राजधानी के विभिन्न इलाकों में एक धार्मिक स्थलों के पास सहित तीन क्षेत्र में रविवार को प्रतिबंधित मांस का टुकड़ा मिलने की सूचना पर लोग आक्रोशित हो गए। घटना से आक्रोशित लोगों ने घंटों जमकर हंगामा किया और प्रदर्शन किया। घटना की सूचना मिलने पर लोअर बाजार सहित अन्य थाना की पुलिस के अलावा ग्रामीण एसपी सुमित अग्रवाल, जिला प्रशासन के अधिकारी, सिटी डीएसपी और कोतवाली डीएसपी सहित अन्य अधिकारी पहुंचे। इस दौरान पुलिस और जिला प्रशासन के अधिकारियों ने आक्रोशित लोगों को समझा बुझाकर शांत कराने का प्रयास किया, लेकिन आक्रोशित लोग आरोपी को चिन्हित कर गिरफ्तारी की मांग पर अड़े रहे। जब पुलिस के द्वारा 48 घंटे के अंदर आरोपी को गिरफ्तारी का आश्वासन दिया गया, तब जाकर लोग शांत हुए और आवागमन सामान्य हुआ। Jharkhand में चल रहा नकली दवा का खेल। नकली या अमानक दवाओं की खरीद बिक्री कराने वाले फर्जी दवा सप्लायर Jharkhand में धड़ल्ले से अपना कारोबार कर रहे हैं। कुछ दिन पहले ही केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने बाजार में नामी दवा कंपनियों द्वारा तैयार बुखार, शुगर, बीपी, गैस और एलर्जी की दवाओं की क्वालिटी टेस्ट में फेल होने की पुष्टि की है। बता दें, Jharkhand के बाजारों में भी नकली और सब स्टैंडर्ड क्वालिटी की दवाओं की बिक्री हो रही है। राज्य में फर्जी दवा सप्लायर के काम करने और उसके द्वारा नकली दवाओं के अस्पतालों तक पहुंचाने का मामला सामने आ चुका है। तीन माह पहले सुखदेव नगर क्षेत्र स्थित सरकार के शहरी स्वास्थ्य केंद्र में नकली एंटीबायोटिक टैबलेट पकड़ी गई है।
किसानों के बीच एक करोड़ की परिसंपत्तियों का वितरण, कल्पना सोरेन रही मौजूद। गिरिडीह के बेगा बांध के पेसरा टांड खेल मैदान में सोमवार को गिरिडीह जिला कृषि विभाग की ओर से किसान मेला सह कृषि प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। प्रमंडल स्तरीय प्रदर्शन सह मेला का उद्घाटन राज्य के मंत्री बेबी देवी, विधायक कल्पना सोरेन, सुदिव्य कुमार सोनू, राज्यसभा सांसद डॉक्टर सरफराज अहमद ने संयुक्त रूप से किया है। प्रदर्शनी में हजारीबाग, चतरा, गिरिडीह, बोकारो, धनबाद, कोडरमा, रामगढ़ से बड़ी संख्या में किसान आए हुए थे। किसानों के बीच एक करोड़ रुपए से अधिक की परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। इसमें सहकारिता विभाग की ओर से 500 एमटी का सोलर कोल्ड स्टोरेज, जबकि कृषि विभाग की ओर से power trailer, tractor, rotavator, pump set समेत अन्य उपकरण शामिल है। बेहतर प्रदर्शन करने वाले दर्जनों किसानों को पुरस्कृत भी किया गया है। मंत्री बेबी देवी ने किसानों को ऋण माफी सहित उनसे जुड़ी अन्य योजनाओं की जानकारी देते हुए उनका लाभ उठाने की अपील की है। चौदहवीं राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप का आगाज। रांची के मरांगोम के जयपाल सिंह मुंडा हॉकी स्टेडियम में चौदहवीं राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप का रांची में आगाज हुआ। तीस सितंबर से 10 अक्टूबर तक आयोजित प्रतियोगिता का उद्घाटन सोमवार को मुख्य अतिथि खेल निदेशक संदीप कुमार, हॉकी इंडिया के महासचिव भोलानाथ सिंह ने किया है। बता दें, प्रतियोगिता का आयोजन हॉकी इंडिया, हॉकी Jharkhand और Jharkhand खेल विभाग के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित किया गया। प्रतियोगिता में देश के विभिन्न राज्यों से कुल उनतीस राज्य की टीम भाग ले रही है। सोमवार को उद्घाटन मैच Jharkhand और राजस्थान के बीच खेला गया, जिसमें Jharkhand की टीम ने एक तरफा मुकाबला में इक्कीस जीरो से जीत दर्ज की है। Jharkhand में 10 अक्टूबर तक बारिश के आसार। Jharkhand में दुर्गोत्सव के बाद तक मानसून कायम रह सकता है। पूजा उत्सव में बीच बीच में हल्की बारिश होने का पूर्वानुमान व्यक्त किया गया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार रांची समेत राज्य के विभिन्न भागों में 2 से 10 अक्टूबर तक हल्के बादल छाएंगे और बीच बीच में बारिश भी हो सकती है। दुर्गोत्सव 3 अक्टूबर को कलश स्थापना के साथ शुरू होगा। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में 15 अक्टूबर तक मानसून की वापसी हो सकती है। पिछले वर्ष 21 अक्टूबर को हुई थी। दुर्गा पूजा के दौरान 10 अक्टूबर तक हस्त नक्षत्र भी रहेगा। वहीं हस्त नक्षत्र की अवधि 27 सितंबर से शुरू हो चुकी है, जो 10 अक्टूबर तक चलेगी। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने किया विरोध प्रदर्शन। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा की ओर से सोमवार को कांके रोड में विरोध प्रदर्शन किया गया। पारंपरिक अस्त्र के साथ मुख्यमंत्री Hemant Soren के आवास का घेराव करने निकले संगठन के पदाधिकारी एवं सदस्यों को हालांकि पुलिस ने बैरिकेडिंग स्थल पर रोक लिया है। इस दौरान प्रदर्शनकारियों की पुलिस के साथ नोकझोंक भी हुई है। नारेबाजी के बीच जिला प्रशासन की ओर से आंदोलनकारियों के प्रतिनिधिमंडल को सीएम आवासीय कार्यालय ले जाया गया, जहां पर उनकी मुख्यमंत्री के साथ बातचीत हुई है। संगठन के संस्थापक पुष्कर महतो ने सीएम को ज्ञापन सौंपा एवं आंदोलनकारियों के मान सम्मान की रक्षा, स्वास्थ्य बीमा समेत बुनियादी सुविधा, नियोजन की गारंटी, पचास हजार रुपये प्रति माह पेंशन व जेल जाने की बाध्यता को समाप्त करने की मांग की है।
रांची में स्पीक रांची कार्यक्रम स्कूल स्तर पर कराने का निर्देश। रांची जिला शिक्षा अधीक्षक बादल राज के निर्देश पर सरकारी स्कूल के बच्चों में संवाद क्षमता बढ़ाने के लिए स्पीक रांची कार्यक्रम शुरू किया गया है। इसके तहत प्राथमिक और अपर प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों के बीच संवाद कार्यक्रम किए जा रहे हैं। इस निमित्त सोमवार को डीएससी ने सभी क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी और विद्यालय निरीक्षक, प्राचार्य और प्रभारी प्राचार्यों को निर्देश दिया है कि विद्यालय स्तर पर यह कार्यक्रम सुनिश्चित किया जाए। इसके लिए अक्टूबर माह का विषय भी दिया गया है। विद्यार्थी हिंदी, अंग्रेजी, क्षेत्रीय या जनजातीय भाषा में अपनी प्रस्तुति देंगे। एक से पंद्रह अक्टूबर तक प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थी माय क्लासरूम और उच्च प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थी फेस्टिवल ऑफ इंडिया विषय पर संवाद करेंगे। Jharkhand में फिर पटरी से उतरी मालगाड़ी। Jharkhand में एक और मालगाड़ी बेपटरी हो गई है। जानकारी के मुताबिक चक्रधरपुर रेल मंडल में सरायकेला खरसावां के चांडिल क्रॉसिंग पर मालगाड़ी पटरी से उतर गई। सुरक्षा के लिहाज से चांडिल से होकर गुजरने वाली ट्रेनों का परिचालन फिलहाल बंद कर दिया गया है। बता दें कि 26 सितंबर को भी एक मालगाड़ी तुपकाडीह रेलवे स्टेशन के पास बेपटरी हो गई थी। जानकारी के मुताबिक सोमवार को सरायकेला खरसावां के चांडिल क्रॉसिंग पर मालगाड़ी के बेपटरी होने से रेल पटरी जगहों पर उखड़ गई। वहीं प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि घटना के बाद लोहे की पटरी कुछ दूर तक ऊपर उठ गई। रघुवर दास की Jharkhand की सियासत में वापसी मुश्किल। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और उड़ीसा के राज्यपाल रघुवर दास के आगामी विधानसभा चुनाव लड़ने की संभावना क्षीण हो गई है। भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने उन्हें इस संबंध में स्पष्ट संदेश दे दिया है। उल्लेखनीय है कि वे विधानसभा चुनाव लड़ने के इच्छुक थे और उन्होंने इससे दल के प्रमुख नेताओं को भी अवगत कराया था। बता दें, भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने रघुवर दास को यह संदेश दिया है कि उन्हें अथवा उनके परिवार के किसी सदस्य या करीबी रिश्तेदार को टिकट देने की कोई योजना नहीं है। उल्लेखनीय है कि उनके चुनाव नहीं लड़ने की स्थिति में पत्नी अथवा बहू को चुनाव में उतारने की बात समर्थकों के स्तर से की जा रही थी। रघुवर दास पिछले दिनों दिल्ली में थे। पार्टी के कई वरीय नेताओं से उन्होंने मुलाकात की है। झामुमो भाजपा के बीच जुबानी जंग तेज। Jharkhand विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए भाजपा राज्य में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के चुनावी वादों पर सवाल उठा रही है। वहीं मिला क्या टैगलाइन से यह अभियान जारी किया है। झामुमो के रणनीतिकारों ने इस पर पलटवार के लिए कब मिलेगा अभियान आरंभ करने का निर्णय किया है। इसके जरिए झामुमो के केंद्रीय समिति Jharkhand से जुड़े प्रमुख मुद्दे उठाकर केंद्र सरकार के तरफ सवाल उछालेगी। इससे भाजपा भी निशाने पर आ जाएगी। केंद्र सरकार की राज्य को लेकर अनदेखी इस अभियान का मुख्य उद्देश्य है। इससे भाजपा के अभियान पर भी पलटवार हो सकेगा। हाल ही में मुख्यमंत्री Hemant Soren ने केंद्र सरकार से कोयला रॉयल्टी का एक पॉइंट तीन छः लाख करोड़ रुपए बकाया का मामला उठाया है।
रांची में फोन छिनतई के 18 मामलों का खुलासा। रांची पुलिस ने चुटिया इलाके से शहर में मोबाइल फोन की छिनतई करने वाले तीन अपराधी रावण, अभय सिंह और अभिषेक पाठक को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस ने तीनों आरोपितों के पास से 18 मोबाइल फोन बरामद किया है। इसके अलावा छिनतई की घटना में इस्तेमाल की गई बुलेट भी बरामद की गई। सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने बताया है कि 12 सितंबर को विक्रम कुमार से चुटिया इलाके में मोबाइल की छिनतई हुई थी। पुलिस ने सीसीटीवी का फुटेज खंगाला तो एक आरोपित अभय सिंह की पहचान हो गई। पुलिस ने सबसे पहले अभय को पकड़ा और उससे पूछताछ की गई तो अन्य दोनों अपराधियों के बारे में जानकारी मिली है। मंत्री के सामने ही आपस में भिड़े आरजेडी कार्यकर्ता। Jharkhand में इसी साल विधानसभा चुनाव होने हैं। राजद भी इसको लेकर पूरी जोर में लग रही है। चुनाव को देखते हुए राजद विधानसभा कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन करा रही है। इसके तहत तमाम कार्यकर्ताओं की बात सुनी जा रही है। बता दें, चतरा कॉलेज स्थित हेलीपैड मैदान में राजद का विधानसभा कार्यकर्ता सम्मेलन के बाद शनिवार की देर शाम आयोजित ऑर्केस्ट्रा कार्यक्रम में जमकर मारपीट हुई। मारपीट में करीब छह से अधिक लोग घायल भी हो गए। मामले की जानकारी होते ही सदर थाना पुलिस ने कार्यक्रम स्थल पर पहुंचकर ऑर्केस्ट्रा को बंद करवाया। जानकारी के अनुसार ऑर्केस्ट्रा में भोजपुरी गायक प्रमोद प्रेमी यादव व कुछ लड़कियों को बुलाया गया था। अपराध की दुनिया में महिलाएं पीछे नहीं। Jharkhand में अपराध के मामलों में महिलाओं की संलिप्तता बढ़ रही है। हत्या, दहेज प्रताड़ना, नक्सली घटनाएं, नशाखोरी गिरोह, जानलेवा हमले, हनी ट्रैप के साथ जिस्म फिरोसी के धंधे में महिलाएं शामिल हो रही है। आंकड़ों पर गौर करें तो पिछले तीन वर्षों में Jharkhand के विभिन्न थानों में हर साल औसतन चौबीस सौ आपराधिक मामले दर्ज किए गए, जिनमें महिलाएं गिरफ्तार हुई है। कई मामलों में महिलाएं साजिश करता रही है, जबकि कई मामलों में उनकी सीधी भूमिका रही है। बता दें, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की 2022 की रिपोर्ट के अनुसार देश भर से कुल एक लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ तिरपन महिलाओं को विभिन्न आपराधिक मामलों में गिरफ्तार किया गया। इसमें से Jharkhand की चौबीस सौ तीस महिलाएं शामिल हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूले। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.